देश के कोने कोने से हुनर और हुनर बाजों को ढूड़ना ही हमारा काम है और यही काम करने हम आज आ गए हैं करनातका के एक छोटे से कोस्टल शेहर में जो कि गोवा से थोड़ी ही दूर है और जहां कंडडा और कोंकनी दोनों बोली जाती है इस शेहर का नाम है कारवार कारवार अपने fishing culture के लिए जाना जाता है जहां सालों से पारमपरिक करीके से मच्छी को पकड़ने का काम होता आ रहा है सुबा सुबा कारवार के बीच पे होते हैं कई मच्छवारे जो की समुद्र तक से ही ये traditional fishing या shore scene fishing करते हैं यहां हम मिले उदेत तुकाराम से, जो की 30 साल से इसी पदती से फिशिंग कर रहेंगे. शोर सीन फिशिंग में किसी मेकनाइज बोट की जरुवत नहीं होती, तो जाहर है ज्यादा खर्चा भी नहीं होता. जो नेट इस्तवाल होते हैं, उन्हें येंडी नेट कहा जाता है. नेट को एक चोटी सी नाव पर डाला जाता है, फिर रसी का एक छोर, एक एन पर छोड़ दिया जाता है. बोट समुद्र में एक सेमी सर्कुलर चक्कर लगाती है जिससे नेट उसी शेप में समुद्र में फैल जाता है बोट अब वापिस छोर पर आती है और अब काम शुरू होता है नेट को किनारे की तरफ खीचने का जी हाँ, बड़ी मेहनत और हुनर का काम है ये धीरे धीरे नेट के साथ साथ मचली अभी शोर तक आ जाती है इन मचवारों ने भले ही साइंस ना पढ़ा हो लेकिन पीडी दर पीडी मिला हुआ ग्यान उनका हुनर निखारता है अभी 2-3,000 मिल सकता है और बारिश के टाइम पर कहने सकता है एक लाग, दो लाग मिल सकता है दो मैने में शोर सियन फिशिंग देखने के बाद जब मैं इस छोर से दूसरे छोर गई तो नजारा कुछ अलग ही मिला बड़ी-बड़ी mechanized boats जिनमें person boats और trawlers भी शामिल है इनमें fishermen समुंदर में दूर तक जा सकते हैं कभी-कभी 4-5 दिन तक भी भाहर रहते हैं जब तक की मचली ना मिले मतलब कई बार 5 दिन बोट पर ही रहना पड़ता है उन्हें और वापिस आने पर इनी तट पर लाकर लगती है मचली की बोई और जो भी खरीदार देता है सबसे ज़्यादा दाम मचली जाती है उन्हें के पास यहां के समुदरों में मचलीया पकड़ना तो difficult है ही लेकिन कारवार के बैक वाटर्स में भी कुछ अलग तरह की फिशिंग होती है और वहाँ हमें मिले एक बहुत ही इंट्रेस्टिंग फिशर्मन 73 साल के सदाना आप इनकी उमर पेना जाएगा जाल में मचनियों को फसाने का हुनर ये खूब जानते हैं और मज़े की बात तो ये है कि उन्होंने ये हुनर सीखा 2004 में जब वो कारवार के सिवल हॉस्पिटल से एकसे टेकनेशन की जॉब से रिटायर होए सदाना जी की खास बात ये है कि उन्होंने दूसरे फिशर्मन को देख देख कर ही ये हुनर सीखा और ये अपना नेट भी खुदी बनाते हैं यानि एकसे टेकनिशन से फिशर्मन और फिर नेट मेकर भईवा मतलब सीखने की चाह हो तो सब आसान हो जाता है पहले पहले थोड़ा थोड़ा डीपी कर्ठाया बाड में इजर जाल मारके मारके हमको हभीट हो या अभी हम कैर नहीं करता है कैर नहीं से हम ये जाल जाल के मठी माते है ये मठी हमार घर में भी बनाता है और एस्टा रहे तो हम किसको भी भीजते एक बार दो हजार भी मेरे तु मिला, एक बार पांसो भी मेरे तु मिला, एक गंटे में, और एक बार कुछ नहीं तो भी एक सवतो मिलता है, लेकिन खाली नहीं होता है। लेकिन कभी-कभी सिर्फ पांसो रुपया ही दिनका मिल पाता है। भाई, वो भी कुछ कम नहीं है। माई इस सेक्टर में उनके हुनर को पहचान देलाने और रोजगार को पढ़ाने का बीडा उठाया है। स्कुमिल भी एकूर्ण प्रे trillion 1910 lived in the marine fishery sector we have । a job role to recognize the skills available with the existing fishermen through leather condition per learning program we have also got different layers of manpower working in a marine fishery sector likegrid fishing board drivers and fishing board mechanics and electronic equipment technician so many other layers of people are involved up to fish retailers in the sector so we are slowly trying to develop manpower by risk killing and upskilling so that skilled manpower is available for the marine fisheries sector also araywa sirf ek fisherman ka hi kaam nahi hai is sector me balki aur bhi kai rosh gaar mil sakte hai toh phir aap bhi pakadhyay aray machli nahi is khunar ka raastah aur bange jayye khunar baad